राजस्थान सरकार के जलदाय विभाग को कॉरपोरेशन में बदलने का एक प्रस्ताव सामने आया है, जिसका विरोध कई कर्मचारी संगठन कर रहे हैं। हमारे साथ में कर्मचारी नेता गजेंद्र राठौड़ जी मौजूद हैं। भाई साहब, ये जो प्रस्ताव आया है, इसका विरोध आखिर में क्यों हो रहा है, क्या कारण है इस विरोध का?
निश्चित तौर पे राजस्थान की सरकार ने जो आदेश जारी किया पीएचईडी विभाग का, और पीएचईडी विभाग में जो कॉरपोरेशन बनाने के लिए कर्मचारी हो चाहे जनता हो, आप देखते हो कि हम लोग पिछले कई दिनों से मांग करते हैं कॉरपोरेशन को बंद करके और सरकार में शामिल किया जाए। जैसे रोडवेज है, अन्य विभाग हैं, उनको हम कह रहे हैं कि इनको सरकार सीधा भुगतान करे सरकार में। और दूसरी तरफ सरकार ये जो कॉरपोरेशन बना रही है पीएचईडी को, ये एक आवश्यक जो कार्य है सरकार का, जनता को जल पिलाने का कार्य है। अगर आप कॉरपोरेशन से किसी भी विभाग को कॉरपोरेशन में करोगे तो रेट, पानी की रेट बढ़ेगी। दूसरी तरफ इन्होंने जो नियम बनाया है उसमें तेईस नंबर पे ये लिखा हुआ है कि कर्मचारियों को उसमें लगाने के लिए टर्मिनेट किया जाएगा और टर्मिनेट करके फिर उसमें लगाया जाए। मुझे एक चीज़ बताइए कि राजस्थान में टर्मिनेट होने के बाद कोई नियम है जिसमें ये लगाया जा सकता है? दूसरा, जब हमने सरकार को हमारी शांतिपूर्ण तरीके से मांग को सरकार तक पहुंचाने के लिए हमने पिछली पाँच तारीख को आंदोलन शुरू किया था, चरणबद्ध तरीके से आंदोलन, हमने स्पष्ट कहा था कि हम किसी भी कार्य को बाधित नहीं करते हुए राजस्थान की सरकार को हमारी बात को चाहे जनता के लिए चाहे कर्मचारियों के लिए सरकार तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं। परंतु राज्य की जो सरकार है और इसमें पीएचईडी सेक्रेटरी, उन्होंने एक आदेश जारी कर दिया कि इसमें रेशमा लागू किया जाएगा, रेशमा के तहत आ जाए।
क्या क्या मतलब इसका मतलब हम ये मान लें कि सरकार अब सरकारी चीज़ों को प्राइवेटाइजेशन की तरफ ले जाने का काम कर रही है?
आ, निश्चित तौर पे राजस्थान की सरकार जब ये पीएचईडी है और आम जनता को पानी पिलाने का काम है, पानी, बिजली, स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा, ये सब चीज़ें मूलभूत सुविधाएं जनता को देने के लिए प्रतिबद्ध होती है सरकार, और उस प्रतिबद्धता से हट अलग हटकर पाने के लिए है। और हम कह रहे हैं कि कर्मचारी, कर्मचारियों का अधिकार है संघर्ष करना, कर्मचारियों का अधिकार है आंदोलन करना लोकतंत्र में, और सरकार तक अपनी बात पहुंचाने का, और उस बात को हमारा गला घोटा जा रहा है। तो ये समझ लें कि हम इस इन आदेशों से डरने वाले नहीं हैं, क्योंकि रेशमा कब लगता है ये अभी नहीं पता नहीं। रेशमा राजस्थान में उस स्थिति में लगता है जहाँ पे आपात स्थिति हो, जहाँ पे हम लोग हड़ताल पे जाते हो या हम सरकार के कार्य को बाधित करते हो, तब रेशमा लागू होता है। अब इन्हें अधिकारी को यही पता नहीं है कि रेशमा कब लागू होता है। तो मैं राज्य के मुख्यमंत्री जी से आपके माध्यम से कहना चाहता हूँ, <clears throat> शीघ्र ही पीएचईडी सेक्रेटरी से बात करें और इस रेशमा नामक चीज़ है जो रेशमा कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं है। और ये भी नहीं समझें कि कर्मचारी इससे भयभीत भयभीत हो जाएगा। कई बार लगे रेशमा, हमने हड़तालें की है, बड़ी बड़ी हड़तालें की और उसमें रेशमा भी लगा है, हमारे केस भी लगे और वापस भी हुए।
आपको क्या लगता है कि इस प्रकार की जो कार्रवाई है सरकार की तरफ से अगर हो रही है, सरकार के जलदाय विभाग की तरफ से हो रही है, तो क्या आपको लगता है इसके पीछे का कारण?
अब ये समझ में नहीं आ रहा क्योंकि सरकार का ही समझ में नहीं आ रहा है सरकार किस तरीके से चल रही है। और दूसरा, जब आपको पता है पिछले दिनों कभी वीआरएस का आदेश आ रहा है, ये सरकार जब से बनी है, कभी तो कर्मचारियों को वीआरएस लेना पड़ेगा, कभी कह रहे हैं कि आप है ना जीन्स टी शर्ट प्रतिबंधित होंगे, कभी हमारे जो वो अंगूठा वाला वो मशीनें वो लगा रहे हैं, कभी क्या लगा। अरे कर्मचारी आपका अभिन्न अंग होता है और राजस्थान की सरकार को अगर चाहिए कि हमसे सहयोग चाहिए, हम कर्मचारी हैं, हम सरकार के अभिन्न अंग हैं और सरकार की हर वो चीज़ जो जनता तक पहुंचाने का काम राजस्थान का कर्मचारी करता है, और फिर सरकार कर्मचारियों के साथ ऐसा करेगी, निश्चित मानी आने वाले समय में सरकार के लिए बड़ी मुश्किल सामना करना पड़ेगा।
वैसे वो आपसे भी जानना चाहेंगे सरकार के इस कदम के पीछे, जैसे गजेंद्र से भी पूछा कि मंशा क्या हो सकती है, क्योंकि जाहिर सी बात है पानी, बिजली, स्वास्थ्य, शिक्षा ये आम नागरिक को देना सरकार का कर्तव्य है, और जब कर्मचारी इसमें सहयोग करने को तैयार है उसके बाद इस तरीके का फैसला जो कर्मचारी के भविष्य पर आ, हम कह सकते हैं कि असंतोष के बादल हैं।
संविधान अध्याय तीन और चार में स्पष्ट लिखा हुआ है, मूलभूत सुविधा सरकार की जवाबदेही है। उन मूलभूत सुविधाओं पर किस तरह कर्मचारियों का शोषण और प्रताड़ित करने का कार्य किया जा रहा है सरकार द्वारा। या तो इन्होंने संविधान पढ़ नहीं पढ़ा या नियम नहीं पढ़े। इन्होंने एक ही आंदोलन किया था अपनी बात रखने के लिए, हम कॉरपोरेशन में नहीं जाएंगे। हम ये कहते कॉरपोरेशन को विभाग में मर्ज करिए, आप विभाग को कॉरपोरेशन में मर्ज कर रहे हो, बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है, उल्टा काम हो रहा है, उल्टी गंगा बहाई जा रही है। जो सरकार की दमनात्मक नीति चलाई जा रही है कर्मचारियों के प्रति, कर्मचारी इस चीज़ को कभी भूलेगा नहीं। अगर सरकार नहीं मानती है, सरकार के खिलाफ सरकार के लिए आंदोलन के लिए कर्मचारी तैयार होगा और आमना सामना रोड के ऊपर होगा कर्मचारी और सरकार का।
बिल्कुल, जैसे कि आपने सुना कि अगर सरकार अपने इस आदेश को वापस नहीं लेती है तो एक बार फिर से कर्मचारियों और सरकार के बीच में आमना सामना हो सकता है। कहाँ तक इस लड़ाई को लेके जाएंगे?
जहाँ जहाँ तक निश्चित तौर पे हमारी महासमिति की मीटिंग होगी, उस मीटिंग में हमारी महासमिति तय करती है कि आंदोलन को किस रूप में आगे ले जाया जाएगा। उसकी महासमिति की अतिशीघ्र प्रदेश अध्यक्ष जी के निर्देशों से महासमिति की मीटिंग बुलाई जाएगी और आंदोलन की रूपरेखा के लिए आगे कहाँ तक ले जाना पड़ेगा उसके लिए प्रदेश अध्यक्ष जी खुद अधिकार क्षेत्र में है।
तो आपने सुना जिस प्रकार से एक सरकारी विभाग को कॉरपोरेशन में तब्दील करने के जो आदेश आए हैं उसे राजस्थान राज्य कर्मचारी संयुक्त महासंघ एकीकृत मानने को तैयार नहीं है। इनका कहना है कि हम कर्मचारी हैं और सरकार के आदेश मानना जो कि कर्मचारी और आम नागरिक दोनों के हितों में, वो हम मानने को तैयार हैं, लेकिन अगर सरकार ज़बरदस्ती करेगी, एक सरकारी विभाग को कॉरपोरेशन में तब्दील करेगी, तो जाहिर सी बात है कर्मचारी और कर्मचारी नेताओं का ये साफ तौर पर कहना है कि इसका विरोध सरकार को आने वाले समय में झेलना पड़ सकता है। क्या कहेंगे?
बिल्कुल सौ प्रतिशत झेलना पड़ेगा सरकार को। सरकार पहले तो ये सोचे और स्पष्ट करे कि इसकी आवश्यकता क्या है। जो ये कर रही है, जो भी कानून लागू कर रही है, जो भी नियम बनाए जाते हैं, आवश्यकता होती है जब बनाए जाते हैं। सरकार कानून बनाने से पहले बगैर सोचे समझे इनके नुमाइंदे कानून बना करके सरकार के सामने रख रहे हैं और सरकार आंख बंद करके उसको जारी कर रही है बगैर ये जाने हुए उन नुमाइंदों से पूछे कि भाई इसकी आवश्यकता क्या है। जैसा अभी कुलदीप जी ने बताया, रेशमा का ऑब्जेक्ट क्या है, और
एक एक मैं बीच में आपको टोकना चाहूँगा, गजेंद्र जी ने भी बताया, कुलदीप सर ने भी बताया, रेशमा को लेके जो एक विरोध देखा जा रहा है, एक आम नागरिक को समझाने के हिसाब से हम आपसे भी जानना चाहेंगे ये रेशमा है क्या और इसका इतना विरोध क्यों है?
देखिए रेशमा का विरोध नहीं है, रेशमा लगा रही है सरकार, और सरकार को सबसे पहले सरकार में जो कि मेरे को नहीं लगता कि सरकार के अंदर कोई इतना ज़्यादा समझदार आदमी है जिसने ये रेशमा लगाया है, कम से कम वो नियम तो पड़ता ना कि सरकार में ये रेशमा नाम का शब्द कब लगाया जाता है। हमें जहाँ तक ज्ञान है, हमने जब तक हड़तालें की हैं, जितनी लंबी लंबी हड़तालें की हैं, हमारी पाँच दिन की, दस दिन की, पंद्रह दिन की हड़ताल हो जाती थी, जनता त्राही त्राही करने लग जाती थी। जब जब, जब सरकार कहती थी कि रेशमा लगा दो, ये कर्मचारी मानने वाले नहीं है। अरे यहाँ तो ऐसा कुछ है ही नहीं, यहाँ तो एक दिन की भी हड़ताल नहीं की, यहाँ तो सिर्फ ज्ञापन दिया है और ज्ञापन देने में सरकार रेशमा जैसी चीज़ लगा रही है। रेशमा से डरने वाला नहीं है कर्मचारी, रेशमा तो भुगत चुका है। हमारे कुलदीप जी रेशमा भुगत चुके हैं, हमारे और अन्य कर्मचारी नेता जो पूर्व में रहे हुए हैं वो सभी रेशमा के को भुगते हुए हैं, देखे हुए हैं, कोई नई चीज़ नहीं है। हमको तो सोच करके यह आश्चर्य हो रहा है कि हमने किया कुछ नहीं, हम आगे बढ़े नहीं एक कदम, हमारा तो लंबा आंदोलन चलाने का था, अब सरकार हमको पाबंद कर रही है और बाध्य कर रही है, हम तुरंत आंदोलन की घोषणा करें, हम तुरंत हड़ताल करें, जबकि हमारा ऐसा कोई ऑब्जेक्ट नहीं है। ये हम कहना चाहते हैं आपके माध्यम से।
तो आपने सुना कि अखिल राजस्थान राज्य कर्मचारी संयुक्त महासंघ एकीकृत का ये साफ तौर पर कहना है कि पहली और सबसे ज़रूरी चीज़ कि किसी भी विभाग को, और स्पेशली क्योंकि जलदाय विभाग का ये नोटिस आया है, ये आदेश आया है कि उसको कॉरपोरेशन में तब्दील करेंगे, तो कर्मचारियों का साफ तौर पर कहना है, कर्मचारी संघ का कहना है कि इसे कॉरपोरेशन में तब्दील करने की कोई आवश्यकता नहीं है। अगर ये कॉरपोरेशन में तब्दील होता है तो आगे जाके आम नागरिक के ऊपर पानी के बिलों में अधिकता देखनी पड़ सकती है। और दूसरी रेशमा जिसकी, जिसका विरोध कर्मचारी संघ कह रहा है, इनका साफ तौर पर कहना है कि रेशमा एक इमरजेंसी अगर सिचुएशन ऐसी आती है तब ये रेशमा लगाई जाती है और ऐसा अभी कुछ हुआ भी नहीं है। कर्मचारी संघ की तरफ से किसी भी प्रकार के आंदोलन की घोषणा तक नहीं हुई है। उसके बाद अगर इस तरह के दमनकारी कानून या फिर चीज़ें कर्मचारियों के सामने, कर्मचारी संघ के सामने आएगी तो जाहिर सी बात है इसका विरोध सरकार को झेलना पड़ेगा। और आने वाले कुछ दिनों में अगर सरकार अपने इस आदेश को वापस नहीं लेती है तो एक लंबा आंदोलन सरकार को झेलना पड़ सकता है। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, जनता दरबार।